Hello everyone, welcome to our 25 day crash course for class 10। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Federalism चैप्टर का पार्ट 2। इससे पहले इसका पार्ट 1 आ गया जिसमें हमने बहुत सारे टॉपिक्स को डिस्कस किया था। आज की वीडियो में हम लोग इसी का पार्ट 2 करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले वीडियो में हमने समझा था फेडरेशन क्या होता है, Federalism वगैरह हर चीज हम लोग समझ लेते हैं। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे भारत को क्यों हम लोग फेडरल कंट्री बोलते हैं, मतलब what makes India a federal country. ये जो टॉपिक है इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखो, इसको समझने के लिए हम लोग को पहले समझना पड़ेगा पिछले वीडियो का जो कंसेप्ट है Federalism का मतलब क्या होता है। Federalism का मतलब क्या होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास अलग पावर होगा, स्टेट गवर्नमेंट के पास अलग पावर होगा, इस तरह से जो लोकल गवर्नमेंट है उसके पास भी अलग पावर होगा। यही सेम कंसेप्ट भारत में भी चलता है, इसीलिए भारत को हम लोग Federalism के थ्रू बोलते हैं कि भारत एक फेडरल कंट्री है। इसका मतलब क्या हुआ, देखो भारत में तीन तरह के लिस्ट होते हैं। क्या होता है मैं अच्छे से समझाता हूं। एक होता है यूनियन लिस्ट, एक होता है स्टेट लिस्ट और एक होता है कंकरेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट का मतलब क्या हुआ, ऐसे ऐसे काम जो सिर्फ यूनियन गवर्नमेंट कर सकते, सेंट्रल गवर्नमेंट जो काम कर सकेंगे, मतलब जो मोदी सरकार के पास सिर्फ जो पावर है उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, यूनियन लिस्ट में कहेंगे। जैसे डिफेंस का जो टॉपिक हुआ, भारत किसके साथ लड़ेगा, भारत के पास कौन सा वेपन रहेगा। सेकंड, एक्सटर्नल अफेयर्स का, भारत किस देश के साथ किस तरह के रिश्ते बना के रखेंगे, ये सारी चीज हो गई यूनियन लिस्ट में। मतलब यूनियन लिस्ट में जो भी टॉपिक्स दिया हुआ, जो भी काम दिया हुआ, वो बस सेंट्रल गवर्नमेंट करेंगे, उसमें कोई भी स्टेट गवर्नमेंट का रोल नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों एक होता है स्टेट लिस्ट। स्टेट लिस्ट का मतलब होता है ऐसे काम जो सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट को दिया हुआ है, मतलब यहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो किसी भी तरह से इंटरफियर नहीं कर पाएंगे। जो पुलिस का टॉपिक हो गया, ट्रेड, कॉमर्स, एग्रीकल्चर, ये सारे जो चीज हो गए, ये सब आते स्टेट गवर्नमेंट के लिस्ट में। मतलब ये सारे जो काम है सिर्फ वो स्टेट गवर्नमेंट कर पाएंगे, यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई भी काम नहीं हो पाएगा। इससे आपको क्या समझ में आ रहा है कि स्टेट गवर्नमेंट को अलग काम दिया गया, सेंट्रल गवर्नमेंट को अलग काम दिया गया भारत के अंदर, इसलिए भारत एक फेडरल कंट्री है। और मैं आपको यह भी बता दूं, भारत में एक तीसरा लिस्ट भी आता है जिसको हम लोग कंकरेंट लिस्ट बोलते हैं। कंकरेंट लिस्ट में क्या होता है ना बच्चों, ऐसे कुछ कुछ काम है जो दोनों मिलके करेंगे। मतलब यूनियन लिस्ट में तो सिर्फ यूनियन गवर्नमेंट करेंगे, स्टेट लिस्ट में तो बस स्टेट गवर्नमेंट करेंगे, और वही कंकरेंट लिस्ट होता है जहां पे दोनों मिलके काम करेंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट थोड़ा सा डिसीजन लेंगे, स्टेट गवर्नमेंट थोड़ा सा डिसीजन लेंगे, फिर दोनों मिलके काम करेंगे। सो आई होप आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। अब हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट टॉपिक को। नेक्स्ट टॉपिक है हाउ इज Federalism प्रैक्टिस्ड। देखो ये थोड़ा सा हिस्टोरिकल पर्सपेक्ट में हम लोग समझेंगे किस तरह से भारत बना, इसी चीज को लेकर बताएं कि भारत में Federalism किस तरह से आया। इसमें जब तुम पढ़ोगे पहला टॉपिक तुमको दिखेगा लिंग्विस्टिक स्टेट। इसका मतलब यही हुआ, भारत को हम लोग तो पहले पढ़े थे, भारत क्या है, होल्डिंग टुगेदर Federalism. समझ में आ रहा है, पिछले लेक्चर में हम लोग डिस्कस किए थे। उसका मतलब क्या था, भारत देश पहले बना, उसके बाद भारत के स्टेट्स बने। अब सवाल उठता है कि भारत के जो स्टेट्स है वो किस तरह से बने।
इसमें बच्चों यही है, भारत में जितने भी स्टेट्स हैं वो लिंग्विस्टिक बेसिस पे बने, लैंग्वेज के बेसिस पे बने। जैसे तुम सुनते हो वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल का मतलब क्या है, जो बंगाली बोलने वाले लोग हैं उनको एक जगह रख दिया गया। भारत को जियोग्राफी के बेसिस पे, भारत को एथनिसिटी के बेसिस पे, भारत को सेम कल्चर, ये सारे के बेसिस पे हमने नहीं बांटा। भारत को हम लोग लैंग्वेज के बेसिस पे बांटे, इसलिए भारत को लिंग्विस्टिक स्टेट बोला जाता है। मतलब समझ में आया, जो सेम लैंग्वेज बोलने वाले लोग थे उन्हें हम लोग एक जगह में रख दिया। हालांकि इसको लेके जब ऐसा किया जा रहा था आजादी के बाद, बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे जो स्कॉलर्स थे उनको इस बात का डर था कि हम लोग भारत को लैंग्वेज के बेसिस पे तो बांट दे रहे, कहीं ऐसा ना हो जाए कि अलग अलग लैंग्वेज वाले अलग अलग देश बना ले बाद में। जैसे वेस्ट बंगाल वाले बोले कि हम लोग तो अपना ही सब है, अपना ही तो सब भाई बंधु है, सब बंगला बोलने वाला है, हम लोग सब मिलकर अलग देश बना लेते। इस चीज का हमेशा से एक डर था, लेकिन हम लोग को कभी ऐसा हुआ नहीं, ये एक पॉजिटिव चीज है। सो I hope आपको लिंग्विस्टिक स्टेट का जो कंसेप्ट था वो समझ में आया होगा। सेकेंड जो है बच्चों वो है लैंग्वेज पॉलिसी। देखो भारत का अगर तुम जियोग्राफी को देखोगे, भारत को अगर तुम अच्छे से देखोगे तो भारत में मेन लैंग्वेज अगर मैं तुमसे पूछूंगा तो मैक्सिमम लोग यही कहोगे कि हम लोग को हिंदी आता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, भारत में बस 40% लोग ही है जिनका मदर टंग हिंदी है, बाकी 60% लोग हिंदी नहीं बोलते। वो साउदर्न स्टेट्स वगैरह में तो एकदम नहीं बोलते। भारत में भी बंगाली वगैरह बोलने वाले लोग हैं जिनका मदर टंग बंगाली है, सिंधी है, इस तरह के बहुत सारे लैंग्वेज है। इससे हम लोग क्या समझे, बस 40% लोग ही है भारत में जिनका मदर टंग हिंदी है। और भारत को तो हम लोग हिंदी के बेसिस पे पूरी तरह से नहीं बांट सकते क्योंकि 60% लोग जो मेजोरिटी है वो अलग लैंग्वेज बोलते हैं। इसीलिए भारत का कोई भी नेशनल लैंग्वेज नहीं है। बहुत बार बोर्ड्स में ये क्वेश्चन आया कि हिंदी भारत का नेशनल लैंग्वेज है, तो आप बोलिएगा नहीं, भारत का नेशनल लैंग्वेज हिंदी नहीं है। क्यों? क्योंकि ओनली 40% लोग ही भारत में हिंदी बोलते हैं, बाकी जो 60% लोग हैं वो अपना, उनका अलग मदर टंग है, इसके कारण ऐसा किया गया। लेकिन हाँ, भारत में जो ऑफिशियल लैंग्वेज है, ऑफिशियल काम्स के लिए जो लैंग्वेज को बनाया गया वो हिंदी रखा गया। और इंग्लिश आपको पता ही है, हर जगह इंग्लिश का ही बोलबाला चलता है। तो इसके कारण ये जो प्रॉब्लम है ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम था आजादी के बाद। बहुत सारे स्टेट्स टूट रहे थे, कह रहे थे कि हम भारत का पार्ट नहीं बनेंगे, हम तो हिंदी बोलते ही नहीं। इसको देखते हुए भारत का ऑफिशियल लैंग्वेज रखा गया हिंदी को, कभी नेशनल लैंग्वेज नहीं बनाया गया। अब इसी में एक लास्ट टॉपिक बचता है डिसेंट्रलाइजेशन। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या होता है? एक हुआ सेंट्रलाइजेशन, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है। लेकिन मैंने ऑलरेडी बताया भारत में Federalism का कंसेप्ट है, भारत में पावर्स को तोड़ दिया जाता है। तोड़ेगा कैसे? उसे डिसेंट्रलाइजेशन के थ्रू। सेंट्रलाइजेशन मतलब एक जन के पास, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर, उसे तोड़ दिए, मतलब डिसेंट्रलाइज हो गया। अब सवाल ये उठता है कि आप तो तब से बोल रहे हैं लोकल गवर्नमेंट को भी पावर दिया गया, स्टेट गवर्नमेंट को भी पावर दिया गया, तो ये डिसेंट्रलाइजेशन या जो Federalism है वो होता किस तरह से? तो इसको लेकर तीन चार पॉइंट्स दिए हुए आपके एनसीईआरटी बुक में, मैं आपको एक एक करके सब समझाता हूं। सबसे पहले तो यही लिखा हुआ है जो लोकल गवर्नमेंट, जो panchayat, municipal corporation, ये सब जो होते हैं उसमें आप देखेंगे कि रेगुलर इलेक्शन होता है। अगर भारत में Federalism नहीं होता, डिसेंट्रलाइजेशन नहीं होता, तो जो लोकल बॉडीज में इलेक्शन है वो नहीं होता। इसका मतलब क्या हुआ कि हाँ, भारत में डिसेंट्रलाइजेशन है। भारत में आपने ये भी देखा होगा जब भी इलेक्शन होता होगा तो बैकवर्ड कम्युनिटी के जो लोग हैं उन्हें आगे बढ़ाया जाता है, उन्हें इलेक्शन में खड़ा किया जाता है। इसके पीछे कारण क्या, डिसेंट्रलाइज किया जाता है पावर। कोई भी माइनॉरिटी ग्रुप के जो लोग हैं वो कभी पीछे ना छूटे, इस चीज को देखा जाता है। तीसरा पॉइंट में यह भी देखा जाता है कि जो वीमेन का कंट्रीब्यूशन है उसे भी हम लोग फिक्स करते हैं इलेक्शन के दौरान। हम लोग हमेशा यही कोशिश करते हैं 1/3 पॉपुलेशन जो है, कोई भी इलेक्शन होता है उसमें, उसमें जो रिप्रेजेंटेटिव है वो हमेशा वीमेन रहे। इससे क्या होगा कि माइनॉरिटी जो वीमेन है हमारे सोसाइटी में वो पीछे ना छूट जाए। डिसेंट्रलाइजेशन को ही लागू करने के लिए हम लोग स्टेट का अलग से इलेक्शन कमीशन करवाए, जो ये चीज को ध्यान रखेगा कि स्टेट में अलग से इलेक्शन हो, जो लोकल बॉडीज है उसमें अलग से इलेक्शन हो। इससे क्या होगा, जो डिसेंट्रलाइजेशन है, जो Federalism का कंसेप्ट है वो अच्छे से लागू होगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो पॉइंट है वो ये है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है उसका ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि उसके नीचे जो लोकल गवर्नमेंट आता है, जो पंचायत वगैरह आता है, उसको पावर दे और उसको रेवेन्यू देते रहे। क्योंकि जब आप थोड़े बड़े होंगे, इलेवन ट्वेल्थ में जाएंगे, तो आप देखिएगा जो लोकल गवर्नमेंट होता है उनका जो रेवेन्यू का सोर्स होता है वो थोड़ा बहुत तो टैक्स से होता है, थोड़ा बहुत ही होता है, लेकिन उनको जो मैक्सिमम पैसा देने वाले रहते हैं वो स्टेट गवर्नमेंट देते हैं। अब अगर स्टेट गवर्नमेंट ही उन्हें पावर नहीं देंगे, पैसा नहीं देंगे, तो डिसेंट्रलाइजेशन कैसे होगा। सो बच्चों, इसी के साथ आज का चैप्टर खत्म होता है, इसी के साथ आपका Federalism भी कंप्लीट हो गया। और 25 डे क्रैश कोर्स में हम लोग पूरे आपके सारे चैप्टर्स को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इन वीडियोस को शेयर कीजिए। Thank you, जय हिंद।